रात होया दिन 2400 घंटे लगातार गाजा पे हमले जा रहे हैं आईडी अफ के और एक बहुत बड़ा हमला हुआ है न्यू जेट इन इंडिया इस वक्त गाजा बॉर्डर पे मौजूद है इसराइल की तरफ और वहां से आपको एक बड़े हमले की तस्वीर आपको दिखा रह जालिया या बेट हनून है उसी का इलाका है उसी के आसपास का वहां एक बहुत बड़ा हमला किया गया है जिसकी तस्वीरे कैमरे पर कैद करने की कोशिस हमारे कैमरा परसन करम सिंग कर रहे हैं बड़ा गुबार उठा है वहां से और लगातार चोटे बड़े धमाके लगा किया है आईडियेप के एक बड़े अधिकारी ने भी कहा है कि नॉर्डन गाजा में वो हमला और तेज करेंगे बावजूद इसके की इसराइल पर सीज फायर का दबाव है और बड़ा गुबार दिखता हुआ एक तरफ हलका कला और दूसरी तरफ सफेद गुबार आपको दि अर्थक्वेक बॉम्ब के इस्तिमाल का भी आरोप हमास की तरफ से लगाया गया कि इसराइल ऐसे बॉम्ब का इस्तिमाल कर रहा है इसराइल की पर आरोप लगाया जा रहा हमास की तरफ से कि जिससे ऐसे स्थिति पैदा होती कि लगता है कि अर्थक्वेक आ गया तो इस तर बाद भी यहां मौझूद है गाजा बॉडर पे आप तक रिपोर्ट पहुँचा रहा है आईडी एफ की तरब से लगातार उत्तर गाजा में हमले किये जा रहा है और रात भर हमले के बाद इस वक्त आप देख सकते हैं दिन में भी उत्तर गाजा के इलाके के आस्मान पे काल पॉएंट किया जाता है फिर धमाके किये जाते हैं रात में जब हमले होते हैं तो उपर धुआ और गुबार नहीं दीखता है लेकिन जो आग की लप्टे हैं आग का शोला है वो आपको देखने को मिलता है तो न्यूज एट इंडिया लगतार आपको वो खबर दिखा रहा है हम यहां लगतार मौजूद है गाजा बॉडर पे जहां से गाजा महज 800 मीटर की दूरी पर है